हलो एब्रीवन, वेलकम बेक तू अनधर ब्लोग, सभी लोग का स्वागत एक नए वीडियो पर, तो आई ओप सभी लोग स्वस्थ होंगे, मस्थ होंगे, और सभी लोगों ने अपनी प्रप्रेशन जो डीपी कॉंस्टिवल दोयार तेज की स्टार्ट कर दी होगी, तो कल र मैं आपको बताऊंगा, तो प्लीज आप ए वीडियो लाज तक देखना, और जो भी मेरे वाईबर एंड डीपी कॉंस्टिवल दोयार तेज की तैयारी कर रहे हों, जो भी फ्रैसर्स हों, बिगनर्स हों, इन्हें देली पुलिस के बारे में कुछ नहीं पताओ, तो उस चै प्यूजन हो, फिजीकल से रिलेटेड, मेडिकल से रिलेटेड आप नीचे कमेंट में पूछ सकते हैं, और साथ ही साथ आप इस चैनल पर जुड़ जाएं, आप और मैं साथ ही दोनों मिलकर तैयारी करेंगे, क्योंकि मैंने पिछली बार की जो बैकेंसरी थी, डीपी कॉं जो भी मैंने फिजीकल दी हैं, सब कुछ तो आप इस चैनल पर जुड़ जाएं, सब्सक्राइब कर लें, तो मैं आपको बता रहा था कि कल जो एक डैली पुलिस के द्वारा ओफिसियल जो नोटेस जारी किया गया, उसमें क्या है, तो फ्रेंड्स उसमें जो डैली पुलि किया है, कितने क्या थे, तो मैं आपको साइड में या पर दिखाऊंगा, और कुछ छोटी यह बात है, मैं आप मैं उसमें से बताता हूं, कि आपके टोटल जो थे 26,812 केंडिडेट थे, जो फिजीकल के लिए बुलाए गए थे, जिसमें से 6,487 बच्चों ने हैना, आप स 37,5137 लोग डिस्कॉलिफाई हुए हैं, तोटल फिजीकल में, और मेरा 27 अपरेल को फिजीकल था, ग्राउंड नमबर 3 में, तो मेरे वाले दिन क्या आकड़ा रहा, तो टोटल 5,500 के 5 ग्राउंड में 25 तो श्टुडेंट बलाए थे, जिसमें से 312 लोग तो आपसेंट थे सबसे जादा अपसेंट मेरे वाले दिनी थे सकता ही सप्राल को, और 1188 बच्चे प्रिजेंट थे, जिसमें से 420 लोग फैल हो गए, और 756 लोगों ने फिजीकल क्वालिफाई किया है, तो मैं आपको बता हूँ, यह साइड में आप देख सकते हैं, यहाँ पर लॉंग इस नोटिस को दिखा के बोलेंगे कि आपकी ट्रेट टेस्ट जारी हो गई है, ट्रेट टेस्ट की तिति जारी, तो आपको उन सब वीडियो से बचना है, और जो भी मेरे भाई वेन यह सोच रहे होंगे, कि उनकी 3 साल की एज रिलेक्सेशन मिलेगी या नहीं मिलेगी, बह क्योंकि अगर आपको देली पुलिस के द्वारा नहीं मिलती है, तो बहुत से बच्चे प्रेटिसन दार करेंगे आईपूट में, तो वहां से आपको जरूर तीन साल की छूट मिलेगी, क्योंकि आपकी SSC, GD, CRPF, ADC, ASI वाली वरती और भी बहुत सारी वरती हैं, जनमें तीन साल का age relaxation मिला है, तो आपको देली पुलिस में भी तीन साल का age relaxation मिलेगा, जो भी यह सोचकर तैयारी नहीं कर रहे थे, कि उनको 3 साल की age relaxation मिलेगा, उनका firm डल पाया, कि नहीं, तो वो भी अपनी preparation स्टार्ट करदे हैं, क्योंकि आपको पता है, DP Constable में बहुत श्यादा competition रहने वाला है, पिछले साल भी जनरल की जो cut-off थी 72.2.0 थी, बात कर दिसमलब 20, तो आप मान के चलिए इस बार आपका जो safe score आपको लेके चलना है, वो 80 प्लस लेके चलना है, और 80 प्लस के लिए आपको 50 नंबर की जो GKGS आती है, उसमें काफी अच्छा score करना पड़ेगा, 40 प्लस, तो आप इस चैनल को जोड़ जाएं, इस चैनल पर मैं आपको GKGS related strategy, कौन सी बुक आपके लिए बैस्ट रहेंगी, साथी साथ, math reading और computer, चारो subject के बार में complete detail में information दूँगा, आपको कौन सी बुक्स पढ़नी है, क्या-क्या subject पढ़ने topic बाइस, तो आप इस चैनल को subscribe करने हैं, और आपके जो कुछ भी comment ओ, doubt हो, तो आप नीचे पूँछ सकते हैं, मैं आपका सबका reply करूँगा, तो बढ़िया अपने preparation में लग जाएं, और जो भी कुछ पूँचना चाहता हो, तो आप लोग पूँच सकते हैं, मैं आपको जो भी हो सकता है, पूरी help करूँगा, तो उम्मीज करता हूँ दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो, तो प्लीज लाइक कर देना, चैनल को subscribe कर लेना, मिलते हैं next vlog में, आपको मैं मेरे आने वाले जो नेस ब्लोग में, उसमें सारा कुछ DP Constable से related बताऊँगा, physical, medical, return, कौन सी बुक्स पढ़नी है, कैसे आप 80 plus score कर सकते हो, और मैंने क्या क्या बुक्स पढ़ी थी, मेरा क्या जो तार रूटीन था, मैं आपको सब कुछ बताऊँगा, तो बने रहना, चैनल उपर जोड़ जाना, सब्सक्राइब कर लेना, मिलते हैं अगले ब्लोग में, तब तक के लिए बाए, टेक के लिए,